तो पचास से भी नीचे पड़ा ना तो यह होता तो इसे तो गुजरात में इसकी जरुवत हो यह उत्तर प्रदेश में क्यों जरुवत पड़ी क्यों कि यह है तो प्रदेश में यह काम करती भी नहीं होती है उनसे अच्छा कोई भी प्राइबेट टेरी नहीं कर सकती किसान चाहें वो कर सकती है कि साहिकारी संस्ता जो भी होती है कि उनका अलगा नहीं होता है कि यह अगया तो जो भी पैसा होता है इस होता है तो अगर दुकान के मालिक नहीं तो उसमें जो भी मुनाफ़ा आएगा अगर एक हजार रूपय बचा तो एक हजार कहा जाएगा वह सभी होती है वही किसान का हिंद कर सकती है पराग डेरी जो हमारे उत्तर प्रदेश का कॉपरेटिव था अगर वह सही से चलता वह गौवर्मेंट ने बहुत सपोर्ट दिया बहुत पैसा भी दिया उसके जो करबचारी थे उन्हें भी बहुत पैसा देते थे लेकिन वह किसी कारणों बस उसमें चाहिए करबचारियों की जल्तियां रही या किसान मतला मुझतर ऐसे नहीं उससे समझ पाए जो भी रही नितानगरी की वजए से तो पराग जो कॉपरेटिव था हमारा कॉपरेटिव उस्तर प्रदेश का कॉपरेटिव का वो जब सक्टे नहीं हो पाया तब अमूल नहीं कि यहां जरूरत है कि पसुपालन है जो दुख दुथपादन है उस्तर प्रदेश में घटता जा रहा है जब पराग बैठती चली गई तो पसुपालन दुख दुथपादन कम हो रहा था तो गवर्मेंट वो लगा कि अब खेती किसी के पास पी सईज़ा था आपके पास होगी अकर सो जब्द हरे को थैब कि अगरेत अधाल यह मैं कि इतना हो सकता है कि इतनी कशण नहीं होगें जहAR कि अगर हमें जेवीब काश्राणियों हो पमें जैकर में गयरुके डुम झाल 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 झाल